G20 की अध्यक्षता भारत के लिए सम्मान की बात है और भारत के बढ़ते कदम, भारत का नेतरतव, आज दुनिया में भारत को नहीं पहचान दिला रहे हैं। देश को जानने का अफसर भी मिलेगा और भारत कैसे नई तरक्की कर रहे हैं, नई उन्चाईयों पर पहुंच रहा है, उसको जानने का अफसर भी मिलेगा। G20 की अध्यक्षता भारत के लिए सम्मान की बात है, और भारत के बढ़ते कदम, भारत का नेतरतव, आज दुनिया में भारत को नहीं पहचान दिला रहे हैं। देशवर में अनेको मिट्र, एंगेजमेंट ग्रुप की, शेर्पा ग्रुप की हो रही है। इसके अलावा भी बहुत सारे डायलॉग देशवर में G20 को लेकर हो रहे हैं। कि दुनिया भर के लोगों को जो भारत में आएंगे, अजार और लोगों का यहां पर आना हो रहा है। वो हमारी कला, संस्कृति, साहित्य, देश को जानने का अफसर भी मिलेगा। और भारत कैसे नई तरक्की कर रहे हैं, नई उन्चाईयों पर पहुंच रहा है। उसको जानने का अफसर भी मिलेगा। हमारे हिमाचल परदेश के लिए भी मोदी जी ने सौगात दी है। हम उनका अभार प्रकट करते हैं और आशा करता हूँ। हमाचल की सरकार भी यहां पर पूरे परबंद अच्छे करेगी ताकि जो भी व्यक्ति यहां पर आए, एक अच्छी यादें हमाचल की लेकर देए। G20 के जो देश है वो यह मानते है कि क्रिप्टो को लेकर जो फैसला है वो बैस्विक्स कर पर होना चाहिए इसके लिए क्रिप्टो को लेकर बहुत सारी चनौतियां भी है। और फ्लक्सवेशन जो आप मार्केट में देखते हैं वो किसी भी नवेशक के लिए जिनता जनक भी हो सकता है। और जब दुनिया भर के देश इसके अपनी सोज विचार आगे रखके चर्चा करें उसके बाद ही ने रड़ा है। यूपी में जो इंकॉंट्र हुआ है उसको लेकर के सब को और बीएसपी ने सवाल खड़े किये हैं और कहा है कि बाद बाद में विश्वास नहीं रखती है। देखिए माफिया अपराधी इन सब को सेलक्षन मिलता था समाजवादी पार्टी की सरकार में बहुजन समाजवादी पार्टी की सरकार में बुआ बदीजे की सरकार में जहां आम आदमी का उत्पीडन होता था इनका डर खौफ भै होता था आज माफिया खौफ माफिया को दर लगता है कि अपराद करेंगे तो सजाब करेंगे एक जो है वैसी उनका कहना है कि भाजपाद धर्म के अधार पर जो है अपरादियों का आतंक वादियों कोई धर्म नहीं है इसके साथ बात पर जो पश्यम बंगाल की मुख्य मंतरिय मंता बेनर्जी उन्होंने कहा है कि भाजपा जो है बार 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 जो है बंगाल का जो फंड है कि इंदर पॉस्कों रोक रही है आप जोबिस को ध्यान में रखते हुए आप उम्मीद है कि नहीं मिलेगी और बेनर्जी जी की राजनीति इसी तरह खी रही है खाओ और दूसरे पर आरूप लगाओ कट मनी के लिए जाने वाली ममता बेनर्जी जी सरकार एक नहीं अनेक ही ओजनाओं में बच्चों के मिड़े मिल में भी घोटाला कर जाए। लोगों के पीने के पानी में जलशक्ती मिशन में घोटाला कर जाए। भारे सरकार से आए अनाज के कोविड के साइम टाइम पे उसमें इनकी हिरा फेरी हो जाए। ये एक नहीं अ नेक उधारन मम्ताब नर्दीजी के ब्रहष्टाचार के इनके सरकार के आगे आए हैं और नौकरियों के नाम पर खुली चूट और कुरोर पे ड़कारने वाले इनके मंत्रियों के चेहरे की सामने आए हैं ममता बिनर्जीजी चेहरा बेनकाब हो चुका है दीदी और दीदी की सरकार ब्रष्टाचार के बदराम हो चुकी नम्बे अंतराल के बाद जो है तरह में आईपिल मुकाबले होने जा रहे हैं किस तरह देखते हैं प्रेटर्ण की दृष्टी से मेरी शुब कामना है जब भी मैचिस होते हैं इससे देश और दुनिया भर में धरमशाला की खुबसूरती हिमाचल के कल्चर को दिखाने का अफसर मिलता है और जब दुनिया के जब से खुबसूरत मैदान एच्पी से क्रिकट स्टेडियम धरमशाला में मैचिस हो तो लोग इसका बहुत लंबे समय से इंतजार करते हैं देश पर से प्रेटर्ट भी आएंगे और क्रिकट प्रेमिर भी आएंगे सब विवक्षी जो है 2024 के लिए एक जुट हो रहा है दिली में जो है शरत प्रवाब भी जो है अधनी खड़के से और मिटिश कुमार भी जो है मिटिंगे कर रहे हैं क्या देखते हैं विवक्षी एक जुट है एक अनार सौ बिमार यह हालत विवक्षी दलों की यह सब इकठे भी हो जाएं तब भी मोदी जी को चुनौती नहीं दे पाएंगे मुकाबला नहीं कर पाएं मोदी जी ने पिछले दल दल में फसे यह दल यह केवल अपनी राजनितिक रोटियां सेंकने के लिए कट्टे हो रहे हैं अपने भश्टाजार की कारणामों को चिपाने के लिए कट्टे हो रहे हैं सब्ता का सुख पाने के लिए कट्टे हो रहे हैं यह ना देश के लिए पहले कुछ कर पाए न आप कुछ करने की सूचना क्या लगता है भादबा का दीद करा तरोट पाएंगे तो जाए जब जनता का शीरबाद नरेंदर मोजी जी के साथ है